हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आज के दिन का पहला वीडियो आप लोगों ने जरूर देखा होगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलेगी। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस वीडियो की मिल जाएगी। फर्स्ट टाइम विजिट किया चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड फ्री STOCK MARKET CLASSES को भी फॉलो कर सकते हो। लिंक ऊपर आई बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर एंड आज के दिन जैसे बाजार चल रहा था तो एक्सपेक्टेड था कि मैक्सिमम कमेंट इसी चीज़ से रिलेटेड, टॉपिक से रिलेटेड आएंगे कि सर आज के दिन हम लोगों को यहाँ पे बाजार में अच्छा खासा मुनाफा वसूली देखने को मिली है, अच्छा खासा गिरावट देखने को मिला है। ओवरऑल अगर हम लोग बात करें जो क्लोजिंग है, स्टिल हम लोग इसको बेटर ही बोलेंगे क्योंकि बीच में अगर देखा गया तो nifty फिफ्टी भी बहुत ही ज़्यादा नीचे यहाँ पे आया था। देन आखिरी के अगर हम लोग बात करें 45 मिनट्स में अच्छी खासी बाइंग देखने को मिली एंड ओवरऑल जो क्लोजिंग हुई है वो हम लोग को 130 पॉइंट्स डाउन हम लोग को यहाँ पे देखने को मिली है। सो हम लोग कह सकते हैं जो पहली गिरावट यहाँ पे थी वो बहुत ही ज़्यादा गहरी, मतलब अगर मैं आज के दिन की बात करें लोएस्ट लेवल आप देख सकते हो 17,800 का भी जो लेवल था, मतलब उसके भी नीचे यहाँ पे आया था, बट बाद में रिकवरी के कारण आप देख सकते हो 17,800 के ऊपर, मतलब 17,886 तक हम लोग को मार्केट जाते हुए देखने को मिला था। सेम चीज़ अगर आप देखोगे sensex में भी हम लोग को आज के दिन 500 पॉइंट से भी ज़्यादा गिरावट देखने को मिली थी, बट बाद में आखिरी 45 मिनट्स में हम लोग को अच्छी खासी बाइंग देखने को मिली एंड वहाँ से थोड़ा बहुत बाजार में सुधार देखने को मिला था। सो सर यहाँ पे गिरावट क्या है, उसके पीछे का रीज़न क्या है, तो आप सब लोगों को पता है, देखिए बाजार में रहोगे तो छोटे मोटे रीजंस यहाँ पे चलते रहते हैं। एंड अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो फिलहाल बाजार में जो गिरावट देखने को मिल रहा है उसके पीछे एक मेजर रीज़न आप लोग यहाँ पे कंसिडर कर सकते हो। वो कौन सा रीज़न है उसके ऊपर हम लोग ज़रूर जाएंगे, बट आप सभी लोगों को पता है हमेशा हम लोग जो स्टेप बाय स्टेप चीज़ें फॉलो करते हैं, मतलब सबसे पहले हम लोगों ने कल के दिन भी देखा था अमेरिकन बाजार में 250 पॉइंट की गिरावट थी। यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं नॉर्मल सी चीज़ है, 250 पॉइंट अभी देखा गया तो इतनी कोई बड़ी बात नहीं, खास करके इतने बड़े रैली के बाद यहाँ पे ये चीज़ भी बहुत ही छोटी कंसिडर की जाती है। देन अगर हम लोग बात करें हमारे मार्केट जब चलते हैं उसके दरमियान आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है कि अमेरिकन बाजार का फ्यूचर चलता है, वहाँ से भी कोई सपोर्ट मिला नहीं, बिल्कुल एक फ्लैट परफॉर्मेंस ही है, कोई ग्रेट परफॉर्मेंस नहीं। तो हमारे में भी ऑलरेडी जो गिरावट देखने को मिली थी ओपनिंग जैसी यहाँ पे हुई थी वैसे ही सारी चीज़ें कंटिन्यू यहाँ पे होती हुई देखने को मिली थी। नेक्स्ट आप सभी लोगों को पता है यूरोपियन मार्केट्स, तो यूरोपियन मार्केट्स भी देखेंगे कोई ग्रेट परफॉर्मेंस नहीं, 0.08 मतलब ये भी लगभग माइनस के आसपास जाते हुए देखने को मिल सकता है, ये भी कभी भी लाल हो सकता है 0.36, ये भी आप देख सकते हैं 0.04, ये भी आप देख सकते हो 0.02। मतलब बताने का मकसद क्या है कि सभी ग्लोबल मार्केट की अगर हम लोग बात करें तो सेम टाइप का प्रेशर हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रहा है। एंड रीज़न भी अगर हम लोग देखा जाए तो सिर्फ इंडिया के और से नहीं, दुनिया में जितने भी कंट्रीज़ है इंक्लूडिंग यूएस की अगर हम लोग बात करें, वहाँ से आने वाली खबर बहुत ही ज़्यादा कीमती होती है। सो वहाँ से हम लोग कह सकते हैं कि इसका कारण हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो ऐसे बहुत सारी गिरावटें हम लोगों ने यहाँ पे देख लिया एंड ये सारी चीज़ें बिल्कुल आम चीज़ें रहती है, चलती रहती है। बट आज के दिन हम लोग को ये गिरावट देखने को मिली है, ये जो प्रेशर देखने को मिला है उसके पीछे का अगर मैं रीज़न अगर यहाँ पे बात करूँ, एक ही रीज़न।
सो दोस्तों उसके पीछे का रीज़न हम लोग बोल सकते हैं अमेरिकन बाजार हम लोग कह सकते हैं। अमेरिकन बाजार में आप सभी लोगों को पता है यूएस का फेडरल रिजर्व है एंड यहाँ पे पॉसिबिलिटी की बातें की जाती है। फिलहाल की जो कंडीशन हम लोग को ऑल ओवर द ग्लोब देखने को मिल रहे हैं एंड अमेरिकन की मैं अगर बात करूँ, इंडिया की बात करूँ, तो यहाँ पे अगर हम लोग बात करें तो कुछ मेजर्स रिलीफ यहाँ पे प्रोवाइड किए गए थे जो कि बहुत लंबे समय तक यहाँ पे चल चुके हैं एंड आगे जाते जाते ये सारी चीज़ें हम लोगों को यहाँ पे टाइट होती हुई देखने को यहाँ पे मिलेगी। सो हम लोग कह सकते हैं कि ये कभी ना कभी तो ये सारी चीज़ें होने ही वाली है, राइट। बट प्रॉब्लम क्या है यहाँ पे, थोड़ी सी जल्द हो सकती है, एक्सपेक्टेशंस चलते कि अभी होगी या फिर बाद में होगी। एंड अगर ये जितना चीज़ें ये प्रॉब्लम्स हम लोग को बढ़ते हुए देखने को मिलेगी तो ये सारी चीज़ें हम लोग को जल्द से जल्द यहाँ पे और भी टाइटन होते हुए देखने को मिल जाएगी। किसके रिलेटेड में ये बात करो दोस्तों, फाइनेंशियल कंडीशंस जो हम लोग को देखने को मिले उससे रिलेटेड। एंड इसके पीछे का रीज़न क्या है दोस्तों, केवल एक रीज़न है दोस्तों जिसका नाम है इन्फ्लेशन। यस दोस्तों, इन्फ्लेशन की अगर मैं बात करूँ तो ये केवल एक रीज़न है। आप देख सकते हैं यहाँ पे ग्लोबल मार्केट में हर जगह पे अगर आप लोग देखोगे, टोक्यो से लेके लंदन तक, सिर्फ और सिर्फ एक ही प्रॉब्लम है, बहुत ज़्यादा इन्फ्लेशन हम लोग को देखने को मिल रहा है, एक्सपेक्टेशन से भी ज़्यादा। एंड अगर यूएस मार्केट की बात करें तो यही सबसे बड़ा प्रॉब्लम फिलहाल देखने को यहाँ पे मिल रहा है। एंड दोस्तों आप सभी लोगों को पता है इन्फ्लेशन अगर ऐसा ही चलता रहा तो फेडरल रिजर्व ने जो पहले चीज़ें यहाँ पे दी हुई है वो कभी ना कभी उनको विड्रॉ करनी यहाँ पे ज़रूर पड़ेगी। एंड जैसे मैंने कहा कि यहाँ पे वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि ये विड्रॉ होगा, कहाँ पे होगा, यहाँ पे होगा, बट ऐसा ही इन्फ्लेशन अगर प्रॉब्लम बना रहे तो अर्लियर स्टेज में भी वो विड्रॉवल हो सकता है। जैसे मैंने आपको बताया ना, जो मेजर्स यहाँ पे प्रोवाइड किए गए थे वो और भी टाइट यहाँ पे हो सकते हैं। एंड इसके चलते अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो आप सभी लोगों को पता है किस चीज़ की बात होती है, दो चीज़। सबसे पहले तो रेट हाइक से रिलेटेड बातें यहाँ पे चलती है, तो इससे रिलेटेड भी वापस यहाँ पे बातें चलना शुरू हो चुकी है कि अगर ऐसा ही इन्फ्लेशन अगर यहाँ पे चलता रहा तो रेट हाइक से रिलेटेड उन्होंने जो बातें की थी वो अर्ली स्टेज में भी यहाँ पे शायद से आ सकती है। जो अभी फिलहाल हम लोग को न्यू इन्फ्लेशन का डेटा देखने को मिला है उसके कारण ये फिलहाल सारी चीज़ें प्रेडिक्ट किए जा रही है। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है दोस्तों, बॉन्ड टेपरिंग से रिलेटेड भी हम लोगों ने न्यूज़ ऑलरेडी सुना हुआ है यूएस फेडरल रिजर्व की ओर से। एंड इसी तरीके से अगर इन्फ्लेशन यहाँ पे चलता रहा तो आप सभी लोगों को यहाँ पे बताना चाहूँगा कि यही चीज़ बताई जा रही है कि बॉन्ड टेपरिंग तो होगी बट उसका साइज़ और भी इंक्रीज़ किया जाएगा। सो अल्टीमेटली क्या है, बाजार इतना टॉप लेवल पे है तो उसको एक छोटा मोटा एक्सक्यूज़ मिल गया जिसके कारण हम लोग को एक गिरावट होती हुई देखने को मिल रही है। इसमें से अगर हम लोग बात करें, ये सारी पॉसिबिलिटी वाली बातें हैं, ऐसी बात नहीं कि ये सारी चीज़ें अनाउंस हो चुकी है कि हम लोग रेट हाइक करेंगे या फिर बॉन्ड टेपरिंग से रिलेटेड हम लोग साइज़ बढ़ा देंगे, बिल्कुल भी नहीं, ऐसा कोई ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं है। बट यहाँ पे ये चीज़ें हो सकती है क्योंकि इन्फ्लेशन लगातार हम लोगों को प्रेशराइज करते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। एंड अगर यूएस फेडरल रिजर्व की ओर से अगर ये फैसला आ गया तो ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा यहाँ पे हमारे एमपीसी के बैठक में इंटरेस्ट रेट से रिलेटेड कोई नेगेटिव खबर आने के लिए। सो ये एक छोटा मोटा रीज़न यहाँ पे चल रहा है। एंड मैं वापस कहना चाहूँगा दोस्तों, ये सारी चीज़ें चलती रहेगी, ऐसा कभी नहीं होगा कि इंटरेस्ट रेट कभी हाइक नहीं होगा, बिल्कुल भी नहीं, कभी ना कभी तो ये बढ़ने वाला है। एंड मार्केट इतने टॉप लेवल पे आने के बाद ये सारी चीज़ों का भी बातचीत होना एक बहुत ही नॉर्मल सी चीज़ अभी बन चुकी है।
सो दोस्तों, अगर आगे का भी आर्टिकल अगर हम लोग रीड करें तो वही चीज़ यहाँ पे बार बार हाईलाइट की गई है। इन्फ्लेशन की जो रिपोर्ट है, इसके चलते हम लोग को मार्केट में थोड़ा बहुत लाल निशान यहाँ पे वापस आते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है। एंड ऑब्वियसली फेड के ऊपर भी अभी ये प्रेशर यहाँ पे रहने वाला है। सो दोस्तों, यही मेन रीज़न है जिसके चलते हम लोग को ये प्रेशर देखने को मिल रहा है। एंड ये प्रेशर वापस कह रहा हूँ, सिर्फ इंडियन मार्केट तक सीमित नहीं है, दुनिया में जितने भी मार्केट्स है उसमें हम लोग को ये सारी चीज़ें यहाँ पे देखने को मिल रही है। इंडियन मार्केट में रिएक्शन थोड़ा ज़्यादा क्यों रहेगा? क्योंकि इंडियन मार्केट कंपैरेटिवली ज़्यादा भागा भी है। अगर हम लोग यहाँ पे एक साल का परफॉर्मेंस देखें इंडियन मार्केट का, इमर्जिंग मार्केट है हम लोग, तो आप देख सकते हैं थर्टी एट परसेंट sensex देखने को मिल रहा है। एक बार मैं अमेरिकन बाजार चेक कर लेता हूँ तो आप देख सकते हैं ट्वेंटी टू परसेंट है। सो हमारे इसमें थोड़ी सी ज़्यादा तेज़ी देखने को यहाँ पे मिली है, राइट। इमर्जिंग मार्केट है, जैसे कि हम बोल सकते हैं हमारा market mid cap small cap type का है, बाकी मार्केट अगर देखे गए तो वो लार्ज कैप टाइप के है। सो ब्राज़ील का मार्केट, हमारा मार्केट उसी टाइप का है। सो यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा पैसा लगते हुए देखने को मिल रहा है। तो वॉलेटिलिटी भी हमारी अभी तेज़ी इतनी थी तो गिरावट में भी उतनी चीज़ें हम लोग को झेलनी यहाँ पे पड़ सकती है। मैं अगेन कह रहा हूँ, इन चीज़ों से हम लोगों ने कभी डरना नहीं होता, ये चीज़ें बार बार चलती रहती है। हम लोगों ने कोई sensex पूरा का पूरा खरीद के हमारे पोर्टफोलियो में रखा नहीं है, ना ही हम लोगों ने nifty रखा है। हम लोगों ने क्या रखे, हम लोगों ने कुछ स्टॉक्स हमारे पोर्टफोलियो में ऐड करके रखे हुए, उनके परफॉर्मेंस हम लोगों ने यहाँ पे चेक करने हैं। अभी लास्ट वीडियो भी आप लोगों ने देखा होगा, एस्ट्रल लिमिटेड के नंबर कैसे थे, बहुत ही शानदार थे। तो यहाँ पे मार्केट में गिरावट होगी नहीं होगी, तेजी आएगी मंदी आएगी, वो चलता रहेगा। हमें इंडिविजुअल स्टॉक का परफॉर्मेंस ट्रैक करना है, आइडेंटिफाई करना है, क्योंकि इसी मार्केट में अगर आप लोग चेक करोगे, इसी बुल रन में कुछ ऐसे कंपनी है जिन्होंने बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस दिया एंड आज वो टॉप पे भी है। एंड इसी बुल मार्केट में कुछ कंपनी ऐसी है जो कि मतलब ट्वेंटी ट्वेंटी से जो crash हुए आज तक मतलब कवर भी नहीं कर पा रही है। सो, हम लोगों ने स्टॉक स्पेसिफिक रहना, ये हमेशा मैं आप लोगों को कहता हूँ। मार्केट में ये सारी चीज़ें चलती रहेगी। मार्केट आज सत्रह का है, अठारह का है, उन्नीस का हो जाएगा, बीस का हो जाएगा, पच्चीस का हो जाएगा, तीस का हो जाएगा, एंड ये चलता रहेगा। हमें सिर्फ यहाँ पे चेक करना होता है हमारे स्टॉक्स को, दैट्स इट. अगर आपके पास अच्छे स्टॉक्स है तो फिर आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। मार्केट अगर कितना भी नीचे गिरे, कितना भी पकड़ लो, पंद्रह पकड़ लो, सोलह पकड़ लो, सत्रह, वॉट एवर, इस चीज़ में मैं कभी नहीं जाता हूँ क्योंकि ये अनप्रेडिक्टेबल चीज़ रहती है, राइट। बट जैसे मैं हमेशा कहता हूँ कि अगर आपने खराब स्टॉक पिक कर लिया, फिर बाजार के एक लाख या दो लाख भी हो जाए, आपका पोर्टफोलियो कुछ नहीं कर सकता फिर, क्योंकि आपने खराब ही स्टॉक पिक कर लिया। तो इसलिए अच्छा स्टॉक को पिक करो, बाकी ये चीज़ें चलती रहेगी। हाँ, इसके ऊपर नज़र ज़रूर हम लोगों की होनी चाहिए। सो, इतना ही कहना चाहूँगा, अच्छे कंपनी के साथ रहो, जिनके नंबर अच्छे हैं उनमें आप लोग कंटिन्यू कर सकते हो बिना किसी डरे, क्योंकि लंबी अवधि के इसमें अगर हम लोग बात करें, ये इसके पहले भी बहुत सारी चीज़ें ऐसी यहाँ पे चलती रहती थी और ये आगे भी चीज़ें कंटिन्यू रहने वाली। ऐसा कभी नहीं रहेगा कि अभी बाज़ार सब कुछ मक्खन है, सब कुछ बिंदास यहाँ पे चल रहा है, ऐसा आके कोई आपको बोलेगा कि यस यही सबसे बड़ा बाय का बेस्ट लेवल है, ऐसा कभी नहीं होता है। मार्केट में प्रेशर वाली चीज़ें होती है, इस प्रेशर के में ही हम लोगों ने अच्छे स्टॉक सिलेक्ट करके उनके साथ डील करके आगे बढ़ना होता है। सो आशा करता हूँ मार्केट में आज के दिन यहाँ पे प्रेशर देखने को मिल रहा है, ये ऑल ओवर दी वर्ल्ड देखने को मिल रहा है। उसके पीछे का जो मेजर कारण है इन्फ्लेशन ही है यहाँ पे, जो कि अभी आप लोगों को पता है यहाँ पे चल गया होगा। सो ज़रूर हम लोग कह सकते हैं आने वाली जो फेडरल रिजर्व की जो बैठक रहेगी, उनकी जो मीटिंग रहेगी, एफओएमसी की जो बैठक बहुत ही क्रूशल इंपॉर्टेंट हो सकती है, तो उसके ऊपर बाजार का फोकस अभी ज़रूर रहने वाला है। सो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, तो ज़रूर लाइक एंड शेयर भी कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।